शुपाल सिंग यादो नई पार्टी को लेकर कहीं न कहीं अपने कारेकरताओं के साथ बैठा कर रहे हैं कितनी सचाई ही इसमें हम बात करते हैं खुद शुपाल यादो जी से शुपाल जी आपकी पार्टी आपकी एक्टिविटी बढ़ी हुई है आपके समर्थकों की एक्टिविटी बढ़ी हुई है लगातार आप लोहिया ट्रस में बैठ के कर रहे हैं क्या माना जाए कि आने वाले वक्त में शुपाल यादो अलग स्टैंड लेंगे देखे हैं हमारा हमेशा प्रयास रहा है समाजवादी पाट्टी लंबे संगर्स के बाद बनी है और बहुत महनत से बनी है इसमें लासों लोगों का खून पसीना बहा है तो हम चाहते हैं कि पूरा समाजवादी परिवार एक रहे और मजबूती के साथ बिकल्प के रूमें आए यह हमारा प्रयास है और लगाता रहा है तो जिन लोगों के पेच्चा हो रही है तो उन्हें कोई काम नहीं दिया जाए जो पेच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च अब यह हम इसलिए कि देखे लोगस्वा के तुनाव भी आ रहे है बूत पर भी जाना है चंदा के बीच भी जाना है और काम नहीं मिल ला है जुम्मेदारी नहीं मिल ला है यहां तक कि मुझे भी जुम्मेदारी नहीं मिल रही है मज़े भी जम्मेदारी नहीं मिल रही है पार्टी की मीटिंग में सुचना भी नहीं दी जा रही है और जब जब मुझे सुचना दी गई है तब मैं पहुंचा यह मना जाए कि आने वाले चुनाओं में आप अलग पार्टी या अलग मोर्चा या अलग दल बना करके लड़ेंगे चुनाओं अब वो तो समाई पर फैसला लेंगे जो मैंने कहा कि बहुत महना से पार्टी बनी है नेताजी के नेताजी के नेताज में बहुत बड़े बड़े नेताज में समाजबारी पार्टी में रहे नेताजी नेताजी के बाद देने सौर मिस्रा उनके साथ रहे हैं प्रानी लोगों को फिर से एक करेंगा तो हम चाहते हैं कि जितने भी उपेच्छत लोग हैं और जिने काम नहीं मैं बहा है तो बो हमने समादबादी से कुला मूचा इसलिए बनाया है जा रहे हैं पहुत हैं हर्जले में जा रहे हैं और अप्टुनाव मर्दी का रहा है तो और तेजी से मुलाइम सिंग जी का क्या होगा किधर रहेंगे अब वो तो बहुत बता हैं कि मैं तो चाहता हूँ जाते कि सम्मान रहे उनका सम्मान रहे उनके जगा पे आप उमिद्वार नहीं देंगे सरे अब वो तो बाद की बात है वो तो बाद में फैसला पार्टी लेगी पार्टी फैसला लेगी तो ये थे शुपाल सिंग गया दो साफतर तौर पे इन्होंने नई पार्टी बनाने का एक तरीके से ऐलान कर दिया है और ये समाजवादी सिकलर मोर्चा के नाम से ही होगा हाला की पूरी बात कुछ वक्त बात सामने आएगी हरिश कानपाल के साथ लखनओ आज तक तो हमने एक समाजवादी सिकलर मोर्चा जो पेच्छत लोग हैं जने काम नहीं मिल ला है भूम रहे हैं विचारे काम के लिए भूम रहे हैं और हैं समाजवादी विचादारा के लोग तो मैंने एक समाजवादी सिकलर मोर्चा बना करके उन्हें जम्मेदारी दी है तो ये समाजवादी सिकलर मूर्चा क्या पार्टी के तौर पे काम करेगा? अब ये हम इसलिए कि देखे लोगसवा के तुनाव भी आ रहे हैं बूत पर भी जाना है चंदा के बीच भी जाना है और काम नहीं मिल रहा है जुम्मेदारी नहीं मिल रही है पार्टी की मीटिंग में सुचना भी नहीं दी जा रही है और जब-जब मिझे सुचना दी गई है तब मैं पहुचा ये मना जाए कि आने वाले चुनाओं में आप अलग पार्टी या अलग मोर्चा या अलग दल बना करके लड़ेंगे चुनाओं अब वो तो समय पर फैसला लेंगे जो मैंने कहा कि बहुत महना से पार्टी बनी है नेताजी के नेताजी के नेताज में बहुत बड़े बड़े नेताज में समाजबारी पार्टी में रहे नेताजी नेताजी के बाद देने सुर्द मिस्रा उनके साथ रहे हैं बाब कपल देव सिंग जी रहे हैं, मौहन सिंग रहे हैं, बुशा टिवारी रहे हैं, अलाम सांदाज जी रहे हैं, पुराने लोगों को फिर से एक करेंगे हैं। तो हम चाते हैं कि जितने भी उक्षों लोग हैं, और जिने कम नहीं मिल लाएं, तो बो जह में समासबादी से कुल हमचा इसलिए बनाया है, जारहा हैं। रोज जा रहे हैं हर जिले में जा रहे हैं और अप्टिर्नावमर्दी का रहा है तो और तेजी से मुत जाराई है अब तो बहुत बॉर्दाएं कि मैं तो जाता हूं छादे चाहती हैं उनका सम्मान रहा कि जेखह पर अंबदवार नहीं देंगे। अब वो तो बात की बात है वो तो बात में फैसला पार्टी लेगी पार्टी फैसला लेगी तो ये थे शिवपाल सिंग लिए दो साफतर रित्तौर भी इन्होंने नई पार्टी बनाने का एक तरीके से आलान कर दिया है और ये समाजवादी सिकलर मोर्शा के नाम से ही होगा हाला की पूरी बात कुछ वक्त बात सामने आएगी हरिश कानपाल के साथ कुमार भी शेक